नमस्कार आप देख रहे हैं प्रयाग एक्सप्रेस नियोज हम आपको लेकर चल रहे हैं प्रयाग राज के ओर जहां दहेज के लिए एक बेटी को किया जा रहा प्रतारित सस्राल वाले पेट्रोल डाल कर जला देने की देते हैं धमकी खबर प्रयाग राज जिले के अंतरगत कर्थना च्छानत छेत्र के नवातारा गाउं का एक मामला सामने आया है जहां एक महिला को दहेश के लिए बेरहमी से मारा पिटा गया और पेट्रोल डाल कर जला देने की धमकी भी दी गए आपको बतादे थानात कर्चना के अंतरगत बुंडा गाउं निवासी सदन हर्जन ने अपनी बेटी सावित्री की साधी नवातारा गाउं की निवासी आयोधा प्रसाद हर्जन के बेटे राजेश हर्जन के साथ मैई 2018 में की थी लेकिन सावित्री देवी के जेट राजु हर्जन ससुर आयोधा प्रशाद सास सवारा देवी रविशंकर जिठानी शीला देवी गुड्डू देवी एवं अन्नी ससुराल के सजस्यों ने साल भर बीतने के बाद ही सावित्री को प्रतारित करना शुरू कर दिया और उसे माने पीटने की धमकी देने लगे 10 जून 2023 को राजेस हर्जन ने अपनी पतनी सावित्री देवी को बेरहमी से मारा पीटा राजेस के बड़े भाई राजु हर्जन और अवी संकर ने मिलकर सावित्री देवी को बेरहमी से पीटा और पेट्रोल डाल कर जला देने क धमकी भी दी साथ ही ससुराल के अन्य सदस्यों ने क्यावन हजार और एक गाड़ी की मांग करते हुए सावित्री देवी को घर से निकाल दिया इस मामले की लिखित तरीर थाने में दे दी गई है लेकिन अभी तक कोई कारेवाही नहीं की गई सावित्री देवी अपने दुन क्या नाम है आपका सावित्री क्या हुआ है गटना आपके साथ गटना हुई सब परिवाल लेक्के हमको मारा घर से निकाल दिया किस तारिक को यह गटना हुई क्या बोला गया आप से बोला गया कि पचास हजार एक क्याओन लिया के दो दहेज तिलक और एक गाड़ी तब भर में रखेंगे नहीं निकाल देंगे तुम्हारा जाल ले लेंगे इंव नाहर लो जाँ को साथ जयेथ नाम क्या है सभी का आजग्ध्या पड़साल ससु पको अंव कर वी जाइंगे वहाँ पर पकड़ेंगे अभी तक पकड़ेंगे नहीं अभी तक नहीं पकड़ेंगे अच्छा और आपका क्या नाम है सावी किरी कहां की निवासी हैं आप नुवातारा कौन सा थाना लगता है कर्शना